हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं 1986 में आई एक इरोटिक कॉमेडी मूवी को, जिसका नाम है what every frenchwomen want. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मूवी की शुरुआत होती है और हम रॉजर नाम के एक लड़के को देखते हैं, जो कि अपनी छुट्टियां मनाने के लिए अपने घर पर जा रहा था। रॉजर को लेने इसके घर की एक मेड आई होती है, जिसका नाम मिस लपीते होता है। घोड़ा गाड़ी चलाते समय मिस लपीते के पपीते उछल रहे थे, जिसे रॉजर काफी ध्यान से देखता है। मिस लपीते को भी अपने पपीते दिखाने में काफी मजा आ रहा था, इसलिए ये रॉजर को कुछ भी नहीं कहती। रॉजर भी इस सीन का फ्री में आनंद लेते हुए अपने घर पर पहुंच जाता है। घर पहुंचने पर रॉजर की फैमिली इसका स्वागत करती है। इसके बाद रॉजर सीधा अपने घर में आता है और ये यहाँ अपनी छोटी सिस्टर बर्था से मिलता है। बर्था रॉजर को घर से बाहर जंगल में घुमाने के लिए लेकर आती है। ये दोनों यहाँ पर बात कर ही रहे थे कि तभी रॉजर यहाँ मिस लपीते को देखता है, इसलिए रॉजर मिस लपीते के पपीते देखने के लिए जल्दी से इनके पास आता है। लेकिन मिस लपीते रॉजर को अपने सामान की टोकरी पकड़ने के लिए दे देती हैं और ये खुद बगल में जाकर रॉजर के सामने ही मूत्र विसर्जन करने लगती हैं। ये देखकर रॉजर कहता है, इसके बाद रॉजर जंगल में अकेले ही घूम रहा था कि तभी इसे झाड़ियों के पीछे से कुछ आवाज सुनाई देती है। रॉजर जब यहाँ पर चेक करने आता है तब ये यहाँ अपने घर की एक मेड उर्सेला को देखता है, जो किसी के साथ जंगल में मंगल हो रही थी। उर्सेला रॉजर को देखकर हंसने लगती है। ये देखकर रॉजर डर जाता है और यहाँ से भाग खड़ा होता है। रात में सोते समय रॉजर को कुछ खनखनाने की आवाज सुनाई देती है। रॉजर जब अपने कमरे से बाहर देखता है तब ये यहाँ अपने घर की एक मेड हेलन को देखता है, जो कप प्लेट लेकर एक दरवाजे के सामने झुकी होती है और कोई पीछे से इसकी बजा रहा होता है। हेलन जल्दी जल्दी अपना काम खत्म करके नॉर्मल होकर यहाँ से चली जाती है। रॉजर भी यहाँ खुद पर कंट्रोल रखता है और ये सोने चला जाता है। रॉजर के बिस्तर में इसकी छोटी सिस्टर बर्था छुपी होती है। बर्था रॉजर को बताती है कि इनकी मौसी मार्गरीटा अभी तक वर्जिन है। ये सुनकर रॉजर कहता है कि तुम्हें कैसे पता चला कि हमारी मौसी अभी तक वर्जिन है? तो बर्था कहती है कि इसे ये बात हेलन ने बताई थी और उसने ये भी कहा था कि मार्गरीटा को मर्दों से काफी ज्यादा डर लगता है, इसी वजह से उन्होंने अभी तक अपनी शादी भी नहीं की। इसके बाद हम रॉजर की बड़ी बहन एलिसा को देखते हैं, जो कि अपने घर पर आती है। एलिसा घर आकर सबसे मिलती है और ये रॉजर को भी हेलो बोलकर घर में चली जाती है। अगले दिन बर्था रॉजर को चर्च में घुमाने के लिए लेकर आती है। ये दोनों यहाँ छुपकर चर्च में आए लोगों की बातें सुनते हैं। इस चर्च में रॉजर की मौसी मार्गरीटा आती है। मार्गरीटा चर्च के फादर से अपनी गलतियों के बारे में बताती हैं। मार्गरीटा कहती है कि जब से इसने रॉजर को देखा है तब से ये उसके लिए पागल हो गई है और तो और ये अपने सपने में कई बार रॉजर के साथ घपाघप भी कर चुकी है। मार्गरीटा की सारी बातें रॉजर सुन लेता है, जिससे रॉजर मन ही मन में काफी खुश होता है। इसके बाद हम एलिसा के फियांसे को देखते हैं, जो कि घर आकर एलिसा से मिलता है।
रात में जब रॉजर सो रहा था, तब इसे फिर से खनखनाहट की आवाज़ सुनाई देती है। रॉजर जब यहाँ देखता है, तब यहाँ फिर से हेलन चाय कप लेकर झुकी होती है और कोई पीछे से हेलन को अपना बेलन दे रहा होता है। इस बार रॉजर के साथ साथ मिस्टर फ्रैंक ने भी हेलन को बेलन लेते हुए देख लिया था। हेलन का काम खत्म होते ही ये वाइब्रेट होकर यहाँ से जाने लगती है। रॉजर को यहाँ पर कुछ भी समझ नहीं आता कि आखिर हेलन यहाँ किसका बेलन यूज़ कर रही थी। इसलिए रॉजर उर्सेला से पूछता है कि वो कौन बंदा है जो हर रोज हेलन की लेता है। रॉजर की बात सुनकर उर्सेला कहती है कि ये हम मेड का एक सीक्रेट है। ये कहकर उर्सेला यहाँ से चली जाती है। रॉजर यहाँ सोचता है कि क्यों ना मिस्टर फ्रैंक से इसके बारे में पूछा जाए, शायद हो सकता है कि उन्हें इस सीक्रेट के बारे में मालूम हो। रॉजर मिस्टर फ्रैंक के कमरे में आता है। रॉजर देखता है कि मिस्टर फ्रैंक अपने पैंट में हाथ डालकर अपनी हाथ गाड़ी चला रहे थे। रॉजर को देखते ही मिस्टर फ्रैंक यहाँ से चले जाते हैं। रॉजर को इस कमरे में एक बुक मिलती है। इस बुक में सन्नी लियोनी की फ़ोटोज़ और उसके घर का एड्रेस होता है। सन्नी लियोनी की फ़ोटोज़ देखते ही रॉजर इस बुक को जल्दी से लेकर यहाँ से चला जाता है। रॉजर उस बुक को एकांत में आकर पढ़ता है। इस बुक में सन्नी लियोनी की पूरी बायोग्राफी लिखी थी कि कैसे सन्नी लियोनी ने अपने काम पर ज़्यादा फोकस किया और वो रातों रात फ़ेमस हो गई। बुक पढ़कर रॉजर अपनी हाथ गाड़ी चलाने ही वाला था कि तभी यहाँ इसके घर का एक नौकर आता है। इसे देखकर रॉजर यहीं पर छिपने लगता है। यहाँ पर हेलन भी आती है, जो मुर्गियों को चारा डालने आई थी। वो नौकर हेलन के पास आता है और इसके पास आकर ये इसे यहीं पर फंसा देता है। ये नौकर पीछे जाकर हेलन की पुंगी बजाने लगता है। हेलन यहाँ चिल्लाती है, तब रॉजर इसके पास आता है और इसे खोलने लगता है, लेकिन हेलन कहती है कि रुको रुको रुको, अभी तो उसने स्टार्ट किया है। रॉजर पीछे देखने जाता है कि वो कौन बंदा है जो हेलन की पुंगी बजा रहा था, लेकिन रॉजर को यहाँ आने से पहले ही वो बंदा अपना मिशन कंप्लीट कर लेता है। इसके बाद हम एलिसा को अपने फियांसे के साथ बात करते हुए देखते हैं कि तभी यहाँ पर रॉजर आता है। रॉजर यहाँ अपनी बुक को एलिसा के बुक से बदल लेता है। रॉजर बाहर आकर देखता है कि एलिसा उस बुक को पढ़ती है या फिर नहीं। एलिसा जब अपने बुक को पढ़ने के लिए खोलती है, तब इसे इसमें मज़ेदार कहानियाँ पढ़ने को मिलती हैं, जिससे ये काफ़ी खुश होती है और बाहर आकर अकेले में इस बुक को पढ़ने लगती है। इसके बाद हम रॉजर को देखते हैं, जो किचन में आता है। रॉजर यहाँ उर्सेला को पीछे से पकड़ता है, लेकिन उर्सेला इसके सिर पर मारती है। उर्सेला जब देखती है कि ये तो अपना रॉजर है, तब ये इसे सॉरी बोलती है। उर्सेला यहाँ रॉजर को देने के लिए तैयार हो जाती है। रॉजर उर्सेला को पेलने ही वाला था कि तभी यहाँ पर घर की दूसरी मेड आ जाती है। उसे देखकर रॉजर यहाँ से चला जाता है। तभी रॉजर के घर एक पोस्टमैन आता है। वो पोस्टमैन बताता है कि जर्मनी और इनके शहर फ्रांस के बीच में अब युद्ध शुरू होने वाला है, इसलिए गाँव में जितने भी मर्द हैं उन सभी को युद्ध में जाना होगा। इस गाँव का एक नियम था कि युद्ध में जाने से पहले गाँव के सभी लोग खूब मस्ती करते हैं। ये सब देखकर रॉजर काफ़ी खुश होता है, क्योंकि जल्द ही घर के सभी मर्द युद्ध में चले जाएँगे, जिसके बाद रॉजर ही केवल यहाँ पर अकेला बचेगा। अगले दिन गाँव के सभी मर्द युद्ध के लिए निकल जाते हैं। अब घर पर सिर्फ़ सारी लेडीज़ ही होती हैं, इसलिए रॉजर सबसे पहले उर्सेला के पास आता है।
रॉजर यहाँ उर्सेला को अपने बातों में फंसाकर इसके सामान की अनबॉक्सिंग कर देता है। रॉजर पूरी रात उर्सेला के साथ घपाघप करता है। अगले दिन हम रॉजर के घर की एक मेड केट को देखते हैं, जो कि नदी के किनारे बैठकर अपना मेकअप कर रही थी। लेकिन तभी यहाँ पर रॉजर आता है। रॉजर को देखते ही केट के अंदर कुलबुलाहट शुरू हो जाती है, जिससे रॉजर इसके पास आकर इसे नदी के किनारे ही पेल देता है। रात में मार्गरीटा जब अपने कमरे में सोने आती है, तब ये यहाँ रॉजर को देखती है। मार्गरीटा रॉजर से कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? इस पर रॉजर कहता है कि मैंने सुना है कि तुम अभी तक वर्जिन हो, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करने यहाँ पर आया हूँ। मार्गरीटा तो पहले रॉजर को मना करती है, लेकिन रॉजर इसे छूने लगता है, जिससे मार्गरीटा को ये काफी अच्छा लगता है और ये भी रॉजर के साथ यहीं पर पेलम पाली कर लेती है। इसके बाद हम हेलन को देखते हैं, जो अपने लिए बेलन ढूंढ रही थी, लेकिन घर के सारे मर्द युद्ध में गए थे, इसलिए हेलन को किसी का भी बेलन यहाँ पर नहीं मिलता। इसलिए हेलन रॉजर के कमरे में आती है। रॉजर कहता है कि तुम हर रोज इसी समय यहाँ पर क्यों आती हो और वो कौन बंदा था जो हर रोज तुम्हारी पुंगी बजाता था। हेलन कहती है कि साहब मैं तो बस लोगों को चाय देने यहाँ पर आती हूँ। यह कहकर हेलन यहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी रॉजर इसे पीछे से पकड़ लेता है। रॉजर हेलन को दरवाजों के बीचों बीच करके इसका भी बाजा बजा देता है। अब रॉजर काफी खुश होता है क्योंकि इसने घर की सभी महिलाओं को एक एक करके उनकी अनबॉक्सिंग कर डाली थी। बर्था यहाँ रॉजर से कहती है कि देखो वहाँ कौन जा रहा है। रॉजर देखता है कि ये तो उसकी बड़ी बहन एलिसा थी। रॉजर जल्दी से एलिसा के पास आता है। एलिसा यहाँ एक घोड़े को साफ कर रही थी। एलिसा रॉजर से कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। इस पर रॉजर इसे पकड़ लेता है और इसे अपने साथ घपाघप करने के लिए कहता है, लेकिन एलिसा ऐसा करने से मना करती है। रॉजर भी कम हरामी नहीं था, ये एलिसा को मनाने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से एलिसा इसकी बात मान लेती है। रॉजर अपना हथियार एलिसा के हाथ में दे देता है, जिससे ये एलिसा को काफी अच्छा लगता है और ये यहीं पर रॉजर के साथ घपाघप कर लेती है। रॉजर की तो अब निकल पड़ी थी, क्योंकि अब महिलाएं लाइन लगाकर रॉजर के कमरे में जाने लगती हैं। रॉजर भी अपने काम में इतना ज्यादा व्यस्त हो जाता है कि इसे एक बार में तीन-तीन लोगों को अपनी सर्विस देनी पड़ती थी। रॉजर की सर्विस लेकर सभी महिलाएं काफी खुश होती हैं। एक दिन एलिसा रॉजर से कहती है कि ये प्रेग्नेंट हो गई है। ये सुनकर रॉजर को कुछ भी समझ नहीं आता। तभी इन्हें पता चलता है कि इनके शहर में जो युद्ध चल रहा था वो अब खत्म हो चुका है, जिसकी वजह से युद्ध में गए लोग अब अपने घर वापस आ रहे हैं। तभी उर्सेला रॉजर से कहती है कि ये भी प्रेग्नेंट हो गई है। मार्गरेटा भी रॉजर को बताती है कि वो भी प्रेग्नेंट है। ये सुनकर रॉजर को कुछ भी समझ नहीं आता कि अब ये क्या करे। रॉजर यहाँ एक प्लान बनाता है और ये अपनी मौसी मार्गरेटा से कहता है कि इसे इसके अंकल के साथ शादी करनी होगी, क्योंकि वो इसे काफी पसंद करते हैं। रॉजर अपने अंकल और मार्गरेटा की सेटिंग करा देता है। रॉजर एलिसा को इसके मंगेतर के साथ घपाघप करने के लिए कहता है ताकि सबको लगे कि इसके पेट में जो बच्चा है वो उसी का है। एलिसा भी ऐसा ही करती है, ये अपने फियांसे के साथ में घपाघप करती है। उर्सेला भी अपनी शादी गांव के एक आदमी के साथ में कर लेती है। अब जिस जिसके पेट में रॉजर का बच्चा था उन सबकी शादी हो चुकी थी और अब रॉजर की छुट्टियां भी खत्म हो चुकी थी, इसलिए ये वापस अपने हॉस्टल जाने लगता है। और रॉजर यहाँ हेलन से मिलता है और ये इसे गुड बाय कहता है। रॉजर ने अपनी छुट्टियों में काफी मजे किए होते हैं और ये सबको गुड बाय बोलकर यहाँ से चला जाता है। इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। Thanks for watching guys.